हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग सब? हम लोग लेके आए हैं आज आपके लिए एक One Stop Solution के कैसे आप एक बार में अपने CA Foundation को क्रॉस कर सकते हैं, साथ ही साथ कोई भी प्रोफेशनल डिग्री एक बार में क्लियर कर सकते हैं इस RAMBAN strategy के साथ जो आज मैं आपके साथ इसी प्लेटफॉर्म पर अनलॉक करूंगा। तो अभी हम लोग इसको सिंपली CA Foundation oriented रखते हैं। We are totally keeping it CA Foundation oriented, ठीक है। हम लोग इसको अभी के लिए पूरा का पूरा CA Foundation स्थित रखते हैं और बाद में इसमें अपने और जोड़ लेंगे, बट अभी के लिए हम लोग इसको सीधे सीधे CA Foundation oriented ही रखेंगे। तो सर आपको सबसे पहली चीज ये है कि सर CA Foundation में सब्जेक्ट्स कितने हैं? सो देयर आर 4 सब्जेक्ट्स जो आपके CA Foundation में आते हैं। सर कौन कौन से सर? एक है मेरा और तुम्हारा फेवरेट अकाउंटेंसी, उसके बाद गुप्ता जी का सब्जेक्ट लॉ, उसके बाद आता है सर मैथ्स, और उसके बाद सर आता है लास्ट में आपका इको बीसीके। अब बात यह आती है कि सर एक्चुअली में पेपर तो आप बोल रहे हो 4 हैं, बट इसमें तो और सब टॉपिक्स भी हैं। I know that, I know that, लेकिन अपने ना ये 4 मेजर पेपर्स को रख के आपको एक डिटेल स्ट्रेटजी बताएंगे कि करना कैसे है। सर सबसे पहले सर आपको किसी भी दिन 4 घंटे से ज्यादा नहीं पढ़नी है। सर ओनली 4 आवर्स से हो जाएगा? हाँ सर ओनली 4 आवर्स से हो जाएगा, ये मैं आपको बोल रहा हूं। क्यों? क्योंकि आप एक बार अगर मेरे को ध्यान से सुनोगे तो आपको पता चल जाएगा 4 आवर्स में कैसे होगा। देखिए अब 4 आवर्स को आपको डिवाइड ऐसे करना है कि आप डे वाइज ग्रुप बना लीजिए, ठीक है। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर आप मंडे की बात करते हो, फॉर एग्जाम्पल अगर आप मंडे की बात करते हो, ठीक है, तो मंडे को आपके होने चाहिए 2 सब्जेक्ट्स। सर let's say एक हो गया अकाउंटेंसी, आपने इसको दे दिए 2 घंटे, और एक हो गया आपका साथ में लॉ, और इसको आपने दे दिए 2 घंटे, ठीक है। उसके बाद आएगा सर ट्यूसडे, तो ट्यूसडे में भी सेम चीज होना चाहिए। ट्यूसडे में क्या आएगा आपका, आप मैथ्स को दे रहे हो 2 घंटे, ठीक है, और आप साथ में दे रहे हो भैया अपने जो, अ, इको है, eco most scoring paper, eco, eco को दे रहे हो सर 2 घंटे। सो ऐसे 2-2 घंटे करके आप एवरी डे 4 आवर्स बैठोगे। अब ये पहला क्वेश्चन आता है कि सर ये हम लोग मॉर्निंग में करें, इवनिंग में करें 4 आवर्स, कि 2 घंटे मॉर्निंग और 2 घंटे इवनिंग में करें, सर कौन सा करना चाहिए? Whatever suits you the best. सबकी अलग-अलग सोच होती है, सबकी अलग-अलग, अ, ख्वाहिशें होती हैं, ठीक है, जिंदगी से, वैसे ही प्रिपरेशन के लेवल पर भी। तो आप अपने हिसाब से इसको कर सकते हो। You can do a morning evening shift, a night night shift और a morning morning shift, whichever way you feel like. तो जो भी आपको चूज करना है आप यहाँ पे पहले वो कर लो। उसके बाद नेक्स्ट में आपको क्या करना है, ध्यान से सुनिएगा। मंडे ट्यूसडे ये हो गया। इसके बाद सर वेनेसडे को क्या होगा, सबसे ज्यादा यूनिक वो चीज है कि वेनेसडे को क्या होगा। सर वेनेसडे को आप वापस से अगेन फिर से आपका अकाउंटेंसी आएगा 2 आवर्स का, ठीक है, और लॉ आ जाएगा टू मार्क्स, 2 आवर्स का। मतलब आप ये समझ लो कि in a week of 6 days, I am not counting Sunday, आप हर सब्जेक्ट को 2 इंटू 3 टाइम्स कर रहे होगे, मतलब आप हर सब्जेक्ट को 6 आवर्स दे रहे होगे, दैट इज गुड इनफ, क्योंकि 6 6 6 6 आप 24 आवर्स हर सब्जेक्ट को दे रहे हो, दैट इज वेरी गुड। कोई भी और स्ट्रैटेजी में आप ऐसा नहीं कर पाओगे। स्ट्रैटेजी का सबसे बड़ा फायदा क्या होगा पता है आपको? लॉन्ग रन में आपको यह फील होगा कि आपको मिल रही है रिपीटिव रिवीजन, जो सबसे ज्यादा जरूरी है। ठीक है, आपकी बढ़ रही है प्रैक्टिस की वजह से स्पीड, तो पेपर जल्दी कंप्लीट हो रहा है। वो जो कभी-कभी होता है ना गजनी वाला, भूला भूला भूला, वो सब नौटंकी नहीं हो रही है, आपको सब कुछ याद रह रहा है, तो आप खुश रह रहे हो। ठीक है, आपको सब कुछ याद रह रहा है तो आप उसमें खुश रह रहे हो, तो ये सबसे बढ़िया चीज होगी आपके साथ। पर सर इस स्ट्रेटजी को एग्जीक्यूट कैसे करना है? अभी तो आपने हमें ये सिखा दिया मोर और लेस, आपने हमें ये बता दिया कि हमें सब्जेक्ट्स को कैसे डिवाइड करना है। अब सब्जेक्ट्स की अंदर की कहानी बताइए, सो लेट्स, uh, प्रोसीड। तो सब्जेक्ट के अंदर की कहानी, अभी जैसे अगर मैं नकुल सर को पूछूं तो नकुल सर अगर बोलते हैं कि सर मेरे अकाउंटेंसी में, ठीक है, 12 चैप्टर है, ठीक है, तो मैं क्या करूंगा, 12 चैप्टर को 3 ग्रुप में डिवाइड कर लूंगा, ग्रुप 1, ग्रुप 2, ग्रुप 3। हर ग्रुप में चार-चार चैप्टर्स होंगे, ठीक है, 4 chapters each in every group. अब जब 4 चैप्टर इन एवरी ग्रुप आपके पड़े हुए हैं, हर ग्रुप में आपके चार-चार चैप्टर हैं, 4-4 chapters are there in every group, तो अब आपके दिमाग में एक चीज आनी चाहिए कि आप प्रैक्टिस कैसे करेंगे। अब जब आप मंडे को जा रहे हो, ठीक है, तो मंडे को आप ये 4 चैप्टर करोगे, फिर वेनेसडे को आप वापस अकाउंट्स करोगे तो वेनेसडे को ये 4 चैप्टर करोगे, और फिर फ्राइडे को जब वापस अकाउंट्स करोगे तब ये 4 चैप्टर करोगे। अब इससे क्या हो रहा है, आपने पूरा सिलेबस एक हफ्ते में किया है, भले ही कुछ सम किए हैं लेकिन एक हफ्ते में पूरा सिलेबस किया है। अब इसमें सर जब आप 2 घंटा बैठोगे तो कैसे डिवाइड करोगे? ठीक है, बड़ा सिंपल है। हर एवरी चैप्टर को, ठीक है, एवरी चैप्टर को आप दोगे कितने घंटे? 30 मिनट्स। सर 30 मिनट्स में क्या होता है? 2 सम तो बनता है। ये सोचो अगर 30 मिनट्स में एक चैप्टर का 2 सम बना, ठीक है, तो 2 घंटा में कितने 30 मिनट्स हुए? 4 30 मिनट्स हुए, 4 इंटू 2 8 सम बन गए। और 8 सम सबसे बढ़िया बात क्या है पता है, 4 डिफरेंट चैप्टर से बने। तो एक बार में आपने एक चैप्टर रिवाइज नहीं किया। ऐसे में आप क्या करते हो, आप चा-, 2 घंटा पढ़ने बैठोगे ना, आप एक चैप्टर के 20 सम सॉल्व कर लोगे, लेकिन हुआ तो उसी चैप्टर का है ना। और फिर अगर कुछ दिन तक वो चैप्टर नहीं करोगे तो वो चैप्टर भूल जाओगे फिर आप। तो ये चैप्टर रिपीटिव होने से ना आपको चीजें याद रहेंगी। ये सेम लॉजिक आप यूज कर सकते हो हर प्रैक्टिकल पेपर में। So you can also use it for maths.
ठीक है, you can also use it for maths. तो अब आपका आई होप प्रैक्टिकल वाला सिनारियो सॉल्व हो गया होगा। अकाउंटेंसी इज ऑलमोस्ट, आप इसको सेम स्ट्रेटजी यूज करोगे मैथ्स के लिए भी, मैथ्स और अकाउंटेंसी के लिए भी। So now you will go into the other part of it, the other aspect of it. What is the other aspect sir? अगला एस्पेक्ट क्या है सर? सर अगला एस्पेक्ट आपका आता है मेरा पर्सनल फेवरेट एस्पेक्ट नंबर 2, जो कि है सर आपका थ्योरी पेपर के लिए कैसे प्रिपेयर करोगे। थ्योरी पेपर के लिए कैसे प्रिपेयर करोगे? Theory paper sir as in law के लिए कैसे करेंगे, और जो स्ट्रैटेजी लॉ में लगेगी वही इको में भी लगेगी। तो चलो सर लॉ की बात करते हैं। सर लॉ में आपके 5 एक्ट हैं, तो क्या सर हम लोग रोज एक्ट को ग्रुप में बांटे? नहीं नहीं नहीं, ऐसे नहीं करना, ऐसे नहीं करना। आप जब 2 घंटा बैठे हैं ना, तो simple law paper 1.5 hour is study time, study time, ठीक है, और 0.5 आवर मतलब 30 minutes approximately is writing, written practice, जो कि बिना रिटन प्रैक्टिस कुछ भी नहीं होता। तो ये दे-, आधा घंटा तो भैया आपको लिखना है, और ऐसा वैसा नहीं भैया, दबा के लिखना है, ठीक है। जैसे जैसे एग्जाम करीब आएँगे, ठीक है, जैसे अभी भी तो फिर भी फेब चल रहा है, ठीक है, it's about to end, Feb खत्म होने वाला है, then you will have March April May, you still have 90 days, ठीक है, और जून के भी उधर है, तो 90 डेज से ज़्यादा ही है अभी आपके पास, अप्रैल मई जून, ठीक है, मार्च अप्रैल मई जून, तो अभी 90 डेज से भी ज़्यादा आपके पास, ऑलमोस्ट 100 डेज के आसपास है। तो अभी आप ये चीज़ फॉलो करो, जैसे जैसे टाइम पास आते जाएगा आप यहाँ से नंबर गिराते जाना और यहाँ पर नंबर ऐड करते जाना, ठीक है। अब मेरा मुद्दा यह है कि इसको कैसे करेंगे ये बताओ, ये जो 1.5 घंटे वाला है इसको कैसे किया जाएगा सर ये बताओ। बड़ा simple, you have 1.5 hours to study, ठीक है, 1.5 घंटा है पढ़ने के लिए। आप, आप इस 1.5 घंटा के पीरियड में इसको मैनेज कैसे करोगे उसमें आओ, ध्यान से सुनना मेरी बात। हम्म, इस 1.5 घंटा को मैनेज कैसे करोगे सुनिएगा। लेट्स से आपने एक्ट उठाया कि सर आप सबसे पहले करोगे सोगा, वैसे सबसे पहले आपको एलएलपी करना चाहिए, तो 1.5 घंटे में आप मैक्सिमम कितने पेज पढ़ लोगे सोगा के? लेट्स से आप हमारे नोट्स से पढ़ रहे हो या किसी भी चीज़ से पढ़ रहे हो, मैं आपको फर्स्ट टाइम स्टडी की बात कर रहा हूँ, तो कितना कर लोगे? लेट्स से सर 10 पन्ने, 10 पेजेस। सो लेट्स से आप 10 पेज पढ़ लोगे, ये मैं अपनी एवरेज निकाल के बता रहा हूँ कि मैं कितना कर पाता, ठीक है, 10 पेजेस, 10 पेजेस कर लोगे, इससे ज़्यादा तो नहीं कर पाओगे, 10 pages itself, not more than this. तो ये जो आप 10 पेज करोगे, ये जो आप 10 पेज कर पाओगे, 10 पेज से ज़्यादा नहीं कर पाओगे, ओनली 10 पेजेस। सो ये 10 पेज जो आपके होंगे, ठीक है, 10 पेजेस जो आपके होंगे, अब नेक्स्ट डे, जैसे मान लीजिए ये आपने पढ़ा मंडे को, अब आप लॉ वापस से कब करोगे? वेनसडे को। जब आप वेनसडे को लॉ पढ़ने आओगे तो आप डेढ़ घंटे की जगह वन आवर न्यू पढ़ोगे, ठीक है, और पॉइंट फाइव आवर में आप लास्ट दिन के टेन पेजेस को रिवाइज करोगे, ठीक है। तो सर वन आवर में कितने पेज कर लेंगे? वन आवर में लेट्स से आप आठ पेज कर लोगे, एट पेजेस, ठीक है। जब आप फ्राइडे आओगे तो अब आप फिर एक घंटा पढ़ोगे। आप क्योंकि पहले वाला एक बार ऑलरेडी रिवाइज हो चुका है तो वो उतना टाइम लेगा नहीं, तो जो न्यू वन आवर करोगे और जो ओल्ड है पॉइंट फाइव आवर उसको आप रिवीजन में डालोगे, ठीक है। ओल्ड वाले को फिर रिवाइज करोगे जो ऊपर पढ़ा था। सो लेट्स से यहां पर फिर आठ पेजेस हो गए। तो क्यूमुलेटिवली आप एक चीज नोटिस करो, ठीक है, लॉजिकली नोटिस करो कि मंडे वेनसडे फ्राइडे में आपने अठारह दूनी आठ, ठीक है, चौबीस पेज आपने पढ़ लिए हैं। नहीं, अठारह और आठ बोला ना मैंने, अठारह और आठ, ट्वेंटी सिक्स पेजेस आपने पढ़ लिए हैं, ठीक है, ट्वेंटी सिक्स पेजेस आपने पढ़ लिए हैं, जिसमें sir more than half of the act हो गया होगा और वो एक बार रिवाइज भी हो गया, एक बार इधर रिवाइज हुआ, एक बार इधर रिवाइज हुआ। जो आपने वेनस सुनो, जो आपने मंडे पढ़ा है ना वो दो बार रिवाइज हो चुका है, वेनसडे और फ्राइडे। जो आपने वेनसडे पढ़ा है वो एक बार रिवाइज हो चुका है फ्राइडे, और जो आप फ्राइडे के बाद जो मंडे आएगा उसमें जो आपने मंडे पढ़ा है वो तीन बार रिवाइज हो चुका होगा, जो ट्यूसडे पढ़ा है वो दो बार हो चुका होगा, जो फ्राइडे पढ़ा है वो दूसरी बार हो रहा होगा। सॉरी, मंडे चार बार हो गया होगा, वेनसडे जो पढ़ा वो तीन बार हो जाएगा और फ्राइडे जो पढ़ा वो दो बार हो जाएगा। ऐसे करके क्यूमुलेटिव रिवीजन होते रहेंगे, तो पढ़ाई के साथ साथ रिवीजन चलेंगे, अलग से करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। यही same strategy you can use for, same you can use for law as well, same you can use for eco as well. और सर आपको पता है यही वो मास्टर स्ट्रैटेजी है जो जिससे एक क्लास सिक्स पे, ठीक है, ऑल सब्जेक्ट्स फेल होने वाला स्टूडेंट, ऑल सब्जेक्ट्स फेल होने वाला स्टूडेंट, फेल होने वाला स्टूडेंट क्लास टेन में, क्लास टेन में मात्र अस्सी परसेंट लाने वाला स्टूडेंट, ठीक है, आज CA भी है, आज CA भी है, सीएस भी है, दोनों के इंटरमीडिएट में रैंक होल्डर भी है, एसीसीए भी है, सीपीए भी ग्रुप वन, सीपीए भी क्लियर्ड है और सीएफए भी लेवल वन लेवल टू क्लियर है। सिर्फ इसी वजह से this strategy only, nothing else. So thank you so much for watching guys. I hope आपको मजा आया हो। प्लीज चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और शेयर करना मत भूलिएगा अपने उन दोस्तों के साथ जो परेशान हैं कि इतने सारे सब्जेक्ट्स कैसे मैनेज किया जाए। Thank you so much for watching. इस चैनल पर आपको हमारे वीडियो और भी दिखेंगे आगे भी। Bye bye, see you, tata guys.